चलो दोस्तों शुरू करते हैं Aag Hi Aag Gamraj की कॉमिक से। दोस्तों ध्यान से सुनना। जब जेल की दीवारें अभेद हो, जमीन में सुरंग बनाने के उपकरणों के अभाव के कारण सुरंग बनाना असंभव हो, सुरक्षा व्यवस्था जबरदस्त हो, रिश्वत देने के लिए जेब में पैसे न हो, तो ये नहीं समझ लेना चाहिए कि जेल किले में बदल गई है और कोई कैदी उसे भेद ही नहीं पाएगा। कुछ कैदी ऐसे ज़रूर होते हैं जिनका दिमाग हर पल जेल से फरारी की योजनाएं न केवल बुनता ही रहता है बल्कि उन्हें अंजाम भी देता है। जैसे ये कैदी जिसे आग लगाने के जुर्म में दो साल की सज़ा मिली हुई है, जिसने स्टोर रूम से गार्ड्स के चुराए हुए रेनकोटों को सील कर एक विशाल बैलून का रूप दे दिया है। अगर इस बैलून को अगर इस बैलून को बैलून तो तभी कहा जा सकता है जब ये फूल जाए। गुब्बारे को तीन चीज़ों तीन चीज़ें फुला सकती हैं, वायु, गैस और आग से उत्पन्न हुआ उच्च ताप। केरोसिन से भीगी रस्सी इस समय बम के पलीते का काम कर रही है, क्योंकि इस पलीते पर से फिसलती हुई आग अब सीधे जेल की रसोई में रखे लीक सिलेंडरों तक पहुंचकर करेगी जबरदस्त विस्फोट, जिससे मेरे शानदार बैलून को मिलेगी उच्च ताप और यो और वो हो जाएगा उड़ने के लिए तैयार। उड़ने के लिए तैयार मुझे सहित मुझ सहित हा हा। इस अद्भुत घटना से हालांकि गार्ड्स की बुद्धि कुंद हो गई, मगर फिर भी वे गोलियां चलाकर उस अपनी ड्यूटी पूरी करने लगे। वो तो काफ़ी ऊंचा चला गया है, पर तूने बैलून को निशाना क्यों नहीं बना? अरे बेवकूफ़, मुझे गुब्बारे फोड़ना अच्छा नहीं लगता। एक बार एक गुब्बारा फोड़ दिया था तो पापा के पापा ने मुझे बहुत मारा था, क्योंकि वो गुब्बारा पापा को मम्मी ने लेकर दिया था। उसी समय जेल से थोड़ी दूरी वाली सड़क पर गुरु, इस इस नौकरी का सबसे बड़ा फायदा यह है कि तनख्वाह रोज मिल जाती है। तू ड्राइविंग कर तू ड्राइविंग कर ड्राइविंग पर ध्यान दे संकालू, वरना गाड़ी ठुक गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे। कि तभी एक जोरदार धमाके से वो चौंक पड़े। एक शराबी ने बीड़ी से अपने बिस्तर पर आग लगा दी थी, उसे ही बुझाकर वापस लौट रहे थे Gamraj और संकालू। गुरु वो देखो उधर तो जेल है जहां जहां आग लग रही है। मैं गाड़ी जेल की तरफ मोड़ता हूँ गुरु, वरना मुझे शंका हो रही है कि पूरी जेल राख का ढेर बन जाएगी और सारे कैदी जल मरेंगे। Gamraj जेल को राख का ढेर नहीं बनने देगा संकालू। इधर हड़बड़ाहट में संकालू ने गियर के स्थान पर दबा दिया वह लीवर जिससे सफाई लिफ्ट ऊंची उठ जाती थी, स्काई लिफ्ट ऊंची उठ जाती थी। परिणाम स्वरूप अबे ओ संकालू, भांग खा ली है क्या तूने?
तभी, अरे यह क्या, ये बैलून बीच में कहाँ से आ गया? इस तरह तो ये बैलून और उसका सवार हमारी स्काई लिफ्ट से टकरा जाएँगे। क्योंकि लगता है अंधकार के कारण बैलून का सवार मुझे नहीं देख पा रहा है। उसे रोकने के लिए मैं दिया सिलाई को जलाकर सिग्नल देता हूँ। मगर भगोड़े कैदी की निगाह जलती दिया सिलाई में एक अनोखा दृश्य देख रही थी। बच के भैया! इसी के साथ कैदी तेज़ी से आकर Gamraj से टकराया। अरे उफ, अबे फूटा तो नहीं गुब्बारा। मगर जवाब देने के लिए भगोड़ा कैदी अब वहाँ मौजूद नहीं था, क्योंकि लेंटर से टकराने के बाद बैलून तेज़ी से एक ओर को उड़ता चला गया था। शुक्र है बचकर निकल गया, अगर बैलून फूट जाता तो उसका शरीर नीचे होता और आत्मा ऊपर। तब तक संकालू ने जेल के निकट पहुंचकर गाड़ी को रोक दिया था और Gamraj जा पहुँचा छत पर खड़े उस गार्ड्स के निकट। जल्दी करो, तुम दोनों लिफ्ट में जा आ जाओ। हम दोनों को छोड़ो, पहले ये बताओ कि तुमने उस भगोड़े कैदी को पकड़ा क्यों नहीं? अबे कैदी तो गया, इसे आग बुझाने के लिए क्यों नहीं बोलता? क्या हो तो वो भगोड़ा कैदी था, मगर तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? तूने क्या समझा जेल की वर्दी पहने कैदी क्या हवा खाने के लिए जेल के बाहर उड़ रहा है? पर अब तुम जल्दी से नीचे जाकर आग बुझाओ। दोनों जल्दी आग बुझाने की ड्यूटी पर लग गए, जबकि उसी समय जेल के अंदर, हेलो फायर ब्रिगेड, जेल में आग लग गई, जल्दी आओ। जेलर ने फोन रखा ही था कि वाट, क्या फैक्स से आयो? पर आग मेरे ऑफिस में नहीं लगी, बाहर कैदियों की बैरक के पास लगी है। तुम कौन हो? Fire brigade. वाट, क्या फैक्स से आए हो? पर आग मेरे ऑफिस में नहीं लगी, बाहर कैदियों की बैरक के पास लगी है। हम आग बुझाने के बाद जाने की इजाज़त लेने आए हैं। नहीं नहीं, अपना देश इतनी जल्दी इतनी प्रगति कैसे कर सकता है? जेलर के लिए चकरा कर गिरने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं बचा था। गुरु ये तो गया, अब हमें भी चलना चाहिए, तो फिर चलो। Gamraj व संकालू तत्क्षण ही वापस लौट पड़े। अगले दिन what candle light dinner. Sankalu, आज हमें इस रेस्तरां के बाहर उपकरणों की जांच का काम पूरा करना है, क्योंकि इन उपकरणों की खराबी या उचित रखरखाव का रखरखाव न मिलने के कारण ही आग भयंकर रूप ले लेती है। गलत आग फैलने का एक कारण ग्राहकों को लुभाने के नए नए तरीकों में से एक यह कैंडल लाइट डिनर भी है। मुझे शंका है कि इससे कभी भी कोई भी दुर्घटना हो सकती है। मैं पहले यहाँ की सारी मोमबत्तियाँ ही बुझा दूँ। दूसरी टेबल पर आ डुसिम, इस मोमबत्ती को बुझाकर तुमने मेरे आनंद में खलल डाला, यह गुस्सा उसी का इनाम था। लेकिन मैं फायर ब्रिगेड वाला हूँ, आग बुझाना मेरा काम है। आ, और मेरा काम है आग के दुश्मनों से दुश्मनी। हा हा गुरु। Gamraj ने जल्दी से आग बढ़ाकर बीच बचाव किया, आगे बढ़कर बीच बचाव किया। जाने दो भैया, इसकी नई नई नौकरी लगी है, कैंडल लाइट गुस्सा याद रहेगा बूहू।
मगर तब तक वह व्यक्ति निकट वाली टेबल पर जलती मोमबत्तियों की तरफ आकर्षित हो चुका था। मैं अक्सर डिनर के लिए यहीं आता हूँ क्योंकि I love fire. आग के इस हसीन पहलू के क्या कहने। गुरु, ये तो मुझे कोई पागल दिखता है। Fire is great, fire is beautiful. ऐसे आदमी को पागल नहीं कहते संकालू, ऐसे आदमी को कहते हैं पायरोमैनियाक। तभी अरे संकालू देख, कल रात जेल वाली घटना की खबर छपी है और कैदी का फोटो भी छपा है। तस्वीर पर संकालू की नजरें पड़ते ही, गुरु ये ये कैदी तो वही है। हाँ वही पायरोमेनियाक जिसके गम में जेल अधिकारियों की नींद हराम हुई पड़ी होगी। कल अंधेरे के कारण मैं उसकी शक्ल नहीं देख पाया था, मगर आज मैं इसे बचकर नहीं जाने दूंगा। Gamraj ने चीते की तरह उछलकर उसे दबोच लिया, मगर पायरो ने बचाव की कोई कोशिश नहीं की। बोले, आज तुमने अचानक हमला करके मुझे घबरा दिया, जिससे मेरे सीने में दर्द पड़ गया, मुझे हार्ट हार्ट अटैक हो रहा है। आ मेरी दवाई। गन का सारा गम का मारा Gamraj उसके गम में तड़प उठा। अरे अगर इसे दवा नहीं मिली तो ये बेचारा परलोक सिधार जाएगा। जल्दी बताओ कहाँ तुम्हारी दवाई? संकालू तुम्हें तुम्हारी दवाई ला कर देगा, उसके बाद मैं तुम्हारी पिटाई करूंगा और तुम्हें जेल लेकर जाऊंगा। आ दवा कहाँ है? कार के अंदर। संकालू ने फुर्ती के साथ उसे दवाई की शीशी ला कर दी। इसे पीकर मैं भला चंगा हो जाऊंगा। मेरे लाई, मेरा लाइटर भी उठा दो, यह मेरी बीवी के भाई के जीजा का है, प्लीज आई। पायरो ने दवाई से भरी पूरी शीशी खाली कर दी। ये लो अपना लाइटर और अब चुपचाप जेल वापस जाने के लिए तैयार हो जाओ। इसी पल पायरो की आंखों में करौंद गई मक्कारी की चमक, बक्स से उसने ऑन किया लाइटर, क्लिक। और दूसरे पल उसने मुंह की पिचकारी Gamraj व संकालू की ओर उछाली और उस पिचकारी की गंध को महसूस करते ही, हा हा, मैं जेल वापस नहीं जाऊंगा। आ संकालू बच, इसने दवाई के बहाने मिट्टी का तेल मुंह में भरा है। फिर जब तक Gamraj उठकर खड़ा होता, पायरो तो भाग गया, मगर उसके हमले से संकालू घायल हो गया। आ गुरु, मैं तो सोच रहा था कि मरने के बाद चिता में ही जलूंगा, लेकिन आ घबरा मत संकालू, मैं तुझे हॉस्पिटल लेकर चल रहा हूँ। उफ, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। मगर जब काफ़ी देर तक गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई तो मुझे शंका हो रही है गुरु कि कहीं यमदूत रास्ते में न टकरा जाए। आह घबरा मत और शुक्र मना कि एक कूड़ा ढोने की गाड़ी तो ठीक समय पर मिल गई। Gamraj संकालू को लेकर निकट के नर्सिंग होम में पहुंचा। मेरा दोस्त संकालू जलने से घायल हो गया डॉक्टर। आह घबराओ मत, हम तुम्हारी जल्दी छुट्टी कर देंगे। नर्स इसे ऑपरेशन थिएटर में पहुंचाओ जल्दी, फौरन ऑपरेशन करना होगा। ऑपरेशन? मगर सर स्ट्रेचर अवेलेबल नहीं है। समय कम है, जो चीज़ उपलब्ध है उसी में इसे ऑपरेशन थिएटर पहुंचाओ, क्विक। अगर ऐसी बात है डॉक्टर तो इसे इसी गाड़ी में ले चलते हैं। मगर गुरु मैं ऑपरेशन नहीं करवाऊंगा, बूहू।
डॉक्टर कहते तो ऑपरेशन ज़रूरी है संकालू, समझा कर। तभी, हाय रे मेरी चंपाकली, भगवान ने मुझे उठाकर ठीक नहीं किया, तुझे उठाकर ठीक नहीं किया, अब पता नहीं दूसरी कैसी मिले, बूहू। हाय रे, हमें क्या पता था कि इतनी जल्दी दूसरे दहेज का भी इंतज़ाम होने वाला है। आ, भगवान तेरे घर में देर है, अंधेर नहीं। Gamraj के लिए वह दृश्य बड़ा गमदाई था। इसे क्या हुआ था भैया? मत पूछो मत पूछो भैया, कैसा पहाड़ टूट पड़ेगा। मेरा सास ससुर, मेरे सास ससुर पर इसकी मौत की, सास ससुर पर इसकी मौत की खबर सुनकर मैं कैसे उन्हें बताऊंगा कि इसका हाथ तवे पर जल गया था और इसके बाद ऑपरेशन थिएटर से जिंदा नहीं निकली। हाँ अरे मिस्टर संकालू, अगर तुम्हारी कोई आखिरी इच्छा हो तो अपने दोस्त को बता दो। क्या क्यों? ये तो हम ऑपरेशन थिएटर में जाने वाले हर पेशेंट से पूछते, तुम नहीं बताना चाहते तो कोई बात नहीं। गुरु गुरु मुझे बचा लो, मुझे ऑपरेशन नहीं करवाना। ये ये ऑपरेशन नहीं करवाओगे तो चीरा फाड़ी की हमारी प्रैक्टिस कैसी होगी? मिस्टर Gamraj, तुम भी अंदर आ जाओ क्योंकि आज हमारे पास स्टाफ की कमी है। संकालू को तुरंत ही ऑपरेशन टेबल पर पहुंचा दिया गया। न नाइयों की तरह उस तरह क्यों तेज कर रहे हो? खाल उतारने के लिए चीरा देने वाली छुरी मिल नहीं रही, शायद वो उसी गुफा के पेट में रह गई हो, उसी महिला के पेट में रह गई होगी, इसलिए इसी उस तरह से काम चलाना होगा। तो क्या चीरा लगाना पड़ेगा? हाँ भैया, और वो भी बहुत बड़ा, क्योंकि मैं बड़ा डॉक्टर हूँ, छोटा चीरा लगाना मेरी शान के खिलाफ है। संकालू, मैं तेरे अंदर से शंका का कीड़ा भी निकलवा लूँगा। मगर इससे पहले कि डॉक्टर अगली कार्यवाही करता, उसी पल ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला और अरे ये तो अक्षय कुमार है। अक्षय कुमार का तो मैं भी, मैं भी पंखा हूँ, मेरा मतलब फैन हूँ। डॉक्टर जल्दी करो, अक्षय को कुछ हो गया तो फिल्म पर लगे हमारे एक करोड़ रुपयों का भक्षण हो जाएगा। आ मगर आपको हुआ क्या मिस्टर अक्षय? डॉक्टर शूटिंग में लकड़ी का हथगोला फेंकते वक्त उसकी फांस मेरी उंगली में चुभ गई है। आ तब तो फौरन ऑपरेशन करना पड़ेगा, वरना सेप्टिक हो जाएगा। मुझे और भी स्पेशलिस्टों को बुलाना होगा, हाथ काटना भी पड़ सकता है। अरे पर ये नर्स कहाँ गई? नर्स तो टॉयलेट में गई है। जब डॉक्टरों की पूरी टीम ने वहां पहुंचकर एक सुई की मदद से अक्षय कुमार की उंगली में चुभी फांस निकाल दी। वाह, मेरा दर्द ठीक हो गया, मगर अब तुम्हारे डायरेक्टर को शुरू हो जाएगा पाँच लाख का बिल देखकर ही ही। फिर अक्षय कुमार इत्यादि के बाहर जाने के बाद, तुम कौन हो, ऑपरेशन थिएटर में क्या कर रही हो? Get out. आपने मुझे पहचाना नहीं, मैं नर्स हूँ सर। अगर सर मगर सर अक्षय कुमार जी कहाँ गए? अक्षय कुमार के लिए सज धज कर आई नर्स को वापस कपड़े बदलते बदलने जाना पड़ा। डॉक्टर साहब, मेरे दोस्त का ऑपरेशन कब होगा? बस ज़रा तुम्हारे दोस्त को बेहोश करना होगा। हूँ।
मगर इसका क्या करे कि संकालू बेचारा तो इंजेक्शन देखकर ही बेहोश हो गया। मैं जानता था कि ऐसा ही होगा क्योंकि जब से ये हॉस्पिटल बना ऐसा ही हो रहा है। इस इंजेक्शन को देखकर ही मरीज बेहोश हो जाते हैं। अगले दिन, शुक्र है संकालू कि तुझे होश आ गया, अब तू कैसा है? होश में आ गया हूँ तो लग रहा है कि ठीक हूँ। तू कहे तो तेरी बीवी को खबर भिजवा दूँ। उसे क्यों परेशान करते हो गुरु, बड़ी मुश्किल से तो अपनी दर्जन मुसीबतों को साथ लेकर वो मायके गई है। तभी मैं दिन की शिफ्ट का डॉक्टर हूँ, तुम्हारी तबीयत कैसी है मिस्टर संकालू? ठीक है, मगर मुझे छुट्टी कब मिलेगी डॉक्टर? जल्दी तुम दोनों की जल, जल्दी ही तुम दोनों की भी जल्दी छुट्टी मिल, तुम दोनों को भी जल्दी छुट्टी मिल जाएगी, मगर पहले मैं तुम्हारा चेकअप कर लूँ। गुरु मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इन्हें अपना काम करने दे संकालू, और उसके बाद हम अपना काम करेंगे, यानी उस भगोड़े पायरो को ढूंढ कर वापस जेल पहुंचाने का। ये पायरो कौन है? पायरो के कारण ही मेरी हालत हुई है, उसे तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है। Gamraj डॉक्टर को संकालू के चेकअप के दौरान संक्षेप में पायरो के विषय में सब कुछ बताता चला गया, जिसे सुनते हुए चौंक पड़ा। वो इसका मतलब वही पायरो था। कौन? Gamraj, तुमने जिस हुलिये के भगोड़े कैदी का जिक्र किया है, वही कुछ देर पहले अपने जले मुंह का इलाज कराने के लिए मेरे पास आया था। उसने मिट्टी का तेल पीकर हम पर आग की पुकार छोड़ी थी, तभी उसका मुंह भी जल गया होगा। शर्तिया वो वही था, वही है गुरु। आप हमें उस जगह पर ले चलिए डॉक्टर साहब, वरना वो वहाँ से वहाँ से भी भाग जाएगा। चलो वो जगह यहाँ से बहुत दूर नहीं है, मैं तुम्हें अपनी कार में ले चलता हूँ। गुरु पुलिस को भी साथ ले ले, पहले उसकी पहचान तो कन्फर्म कर ले। डॉक्टर उन्हें लेकर उस एक गोदाम जैसी जगह पर पहुंचा। मैंने उसका इलाज यहीं पर किया था, वो यहीं कहीं होगा, मगर यहाँ तो कोई दिखाई नहीं पड़ रहा गुरु। हम सही जगह पर ही पहुँचे संकालू, क्योंकि यहाँ रखा सारा सामान आग से ही संबंधित है। अचानक fire is great, I love fire, fire is beautiful, हा पायरो। वो तो हमें यहाँ लाने वाला यह डॉक्टर नहीं बल्कि पायरो है। हाँ हाँ तुमने ठीक पहचाना Gamraj, मैं पायरो ही पायरो ही हूँ। दुनिया मुझे फायरमैन के नाम से जानती है, मैं आग का खिलाड़ी हूँ। बड़ाम। आग जिसके साथ मैं बचपन से खेलता आया हूँ, क्योंकि मेरा झुनझुना मेरे सौतेले बाप ने तोड़ दिया था। कमबख्त मुझे बहुत मारता था, मैं भी अक्सर उसके कपड़ों और पाजामों के नाड़े जला देता था। उसकी बची और सुलग उसकी बची और सुलगती हुई सिगरेट से उसकी लुंगी में छेद कर देता था। उसकी कमीज और पैंट की जेबों में मैं चटर मटर नाम की आतिशबाजी छिपा देता था। फिर जब मेरी माँ उन कपड़ों पर प्रेस करती तो खूब चटर मटर होती थी कपड़ों में भी, और जले कपड़े देखकर क्रोधित हुए मेरे बाप के मुंह से निकल, निकली गालियों से भी। उस दिन मेरा बाप मुझे बहुत पीटता था।
पिटने के बाद मुझे जोरों की भूख लगती थी। उस दिन भी पिटने के बाद मैं आमलेट बनाने के लिए गैस बर्नर जलाने लगा तो पता चला कि माचिस खत्म हो गई है। मैं गैस की नाब बंद करना भूल गया और माचिस लेने चला गया। उस दिन मेरी बहुत पिटाई करने के कारण मेरे बाप को भी बहुत भूख लगी थी। वह रसोई घर में पहुँचा, अंडा फूटा और फैटा हुआ देखा, यानी बस चूल्हा जलाना बाकी था। उसने अपनी माचिस से चूल्हा भी जला लिया, मगर गैस फैली होने के कारण पूरा रसोई घर ही चूल्हा बन गया और उस आग में मेरा सुतेला बाप भी जला हुआ आमलेट बनकर रह गया। इस सदमे से मेरी माँ भी मर गई। अब मैं बिल्कुल अकेला हो गया। मेरी पड़ोसन की लड़की बिल्लो को मुझ पर बड़ा तरस आया और तर, तरस में तरस तरस में वह मुझसे प्रेम करने लगी। एक दिन प्रेम पत्र भेजकर उसने मुझसे अपने प्रेम का इजहार किया। पत्थर पर प्यार की स्टैंप भी लगाई तो मेरी मांग के खून से पत्थर लिखा है, खून से स्याही न समझना, हम आपके हो गए पराई न समझना, जवाब की प्रतीक्षा में आपकी बिल्लो। मैंने भी उसे पतंग में कन्नी देने के बहाने जवाब भेज दिया। तू है ही लैला, तू है ही, तू तू ही है लैला, तू ही है अनारकली, इतने दिनों तक कहाँ थी, पहले क्यों नहीं मिली? तुम्हारा राम प्रसाद। राम प्रसाद मेरा असली नाम है। मगर यहाँ भी किस्मत ने मुझसे खेल खेला। उसके बाप ने पतंग तोड़ दी। नहीं पिताजी, ये आपने क्या किया? उसके बाद बेचारी बिल्लो की उसके पिता ने खूब पिटाई की। मैं भी मैं भी बचाने नहीं गया क्योंकि मेरी पिटाई ज़्यादा होती। उसकी शादी तय हो गई, पर वह बारात वाले दिन मेरे साथ भाग निकली। कमबख्त यहाँ भी किस्मत दगा दे गई। उसकी चप्पल टूट गई। तब मैंने अपना एक जूता उसे दे दिया, जिसे पहनकर वो भागी तो गिर पड़ी, क्योंकि मेरे जूते में अंदर की तरफ निकली एक कील उसे चुभ गई थी। आ तब तक उसके घर वाले आ गए और उसे ले गए। मैंने छिप कर उसे किसी और के साथ अग्नि के साथ फेरे लेते हुए देखा। दुख से मेरे सीने में आग लगी हुई थी। तू हमारी थी, जान से प्यारी थी, तेरे आंगन में मैंने पतंग उतारी थी, तू औरों की क्यों हो गई बूहू। और बस लगन मंडप की अग्नि मेरी आंखों में उसकी तस्वीर बनकर बस गई। अग्नि के रूप में मैंने उसे अपना साथी बना लिया। अग्नि के प्रत्येक रूप में मुझे मेरी बिल्लो दिखती है, जिसे बेरहम जमाने के कुर हाथों ने मुझसे जुदा कर दिया था। पायरो कुर अंदाज में सावर। अब तुम दोनों से मेरी दुश्मनी की वजह सुन लो। तुम दोनों का कसूर यह है कि जेल से फरार होते वक्त तुमने मेरे काम में अड़ंगा लगाया। बैलून की राह में आगे तुम्हारी फायर ब्रिगेड की स्काई लैंडर से टकराकर मेरे गुब्बारे की हवा बिखर गई, निकल गई और वह कुरला के चिड़ियाघर में शेर के बाड़े में मुझ सहित जाकर गिरा। गुर्र। मुझे देखकर शेर अंगड़ाई लेता हुआ उठ खड़ा हुआ उठ खड़ा हुआ और मुझ पर झपट पड़ा। उसने उससे बचने की चेष्टा में मेरे सारे कपड़े चीथड़ों में बदल गए, कच्छा तक फट गया। तब वही बैलून मेरे काम आया। उस बैलून में मैंने एक सिपाही का कच्छा भी सिल दिया था। वही पहनकर मैं वहां से बचकर भागा।
तब से मुझे सिर्फ़ तुम्हारी तलाश थी जो कल आखिर रेस्तरा में पहुंचकर पूरी हो गई और आज तुम्हारी मौत के साथ मेरा बदला भी पूरा हो जाएगा। हाँ ये पटाखे इस गोदाम की पूरी दीवार पर फिक्स हैं। जलते हुए ये पटाखे जब पेट्रोल व डीजल से टकराएँगे तो फैलेगी आग जिसमें तुम दोनों भी जल मरोगे। इसी के साथ पायरो वहाँ से निकल गया और गुरु अपने पटाखों में आग लगाकर दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया है। पटाखे फूटते हुए ज्वलनशील पदार्थों की ओर बढ़ रहे हैं। मुझे शंका हो रही है कि इनका आग से संपर्क स्थापित होते ही हमारी जिंदी ज़िंदा चिता यहीं बन जाएगी। तो घबरा मत संकालू और देख मेरा कमाल। पायरो ने हमें आग में फंसाकर मारने की योजना बनाई है न? जबकि वह यह बात भूल गया कि फायर ब्रिगेड में हमें आग से जूझने और बुझाने की ट्रेनिंग दी जाती है। संकालू इस पूरे गोदाम में कहीं ना कहीं कोई ना कोई नाली ज़रूर होगी। ये रही। इससे पहले कि जलते हुए पटाखे डीजल और पेट्रोल के निकट पहुँच जाए, हम इस नाली में डीजल व पेट्रोल के ड्रम खाली कर देते हैं। डीजल और पेट्रोल नाली में बहता हुआ इस इमारत के बाहर चला जाएगा और यह आग नहीं फैला पाएगा, फैल पाएगी। और यही समय है यमुंडा को यहाँ बुलाने का। यमुंडा प्रकट हो। लेकिन बाहर बीड़ी सिगरेट पीने वालों की कमी नहीं। काश उन्हें यह बात मालूम होती कि पेट्रोल बहता हुआ वहाँ तक आ पहुँचा। अरे आग! आग देखकर पूरी बस्ती में हंगामा मच गया। आग आग नाली में आग बह रही है। देखो अग्नि देवता नाली में बह रहे हैं। मैं तो अपना आटा सब्ज़ी यहीं लाकर पका लेता हूँ, आज गैस खत्म है। तब इस आग की सूचना फायर ब्रिगेड को मिल, मिलनी थी, मिलनी मिलनी थी। क्या आग? आग लग गई है, चलो। इधर से फायर ब्रिगेड की गाड़ी नाली में लगी आग का पीछा करती दौड़ पड़ी। और इधर सही समय था जब यमराज ने स्वर्ग से अपने पुत्र की कुशल प्रेम जानने के लिए पृथ्वी पर झांका। अरे ये क्या, मेरा पुत्र उस इमारत में कहीं है, मगर उसमें से, से तो धुआँ निकल रहा है। कहीं इमारत में आग तो नहीं लगी हुई है। मुझे फ़ौरन जल्द बाण इस इस इमारत में छोड़ना होगा, जो कि उस इमारत में प्रवेश करके अंदर लगी आग को बुझा देगा। गुरु वो देखो जल्दी ही। उसी समय आ पहुँची फायर ब्रिगेड भी। आग इस इमारत में लगी है, जल्दी करो, पानी की धार छोड़ो, दरवाज़ा तोड़ो, हो सकता है अंदर कोई फंसा हो। फिर जैसे दरवाज़ा तोड़ा गया, हुर्रे गुरु, यह चमत्कार ज़रूर तुम्हारे पिताश्री यमराज का है, जिन्होंने समय पर जल बाण छोड़कर मदद भेज दी। इस समस्या से तो हम निकल गए, मगर पायरो अभी हमारे हाथ नहीं लगा है। जल बाण ने इतना पानी छोड़ा कि पूरा दरिया ही बह निकला और Gamraj के आदेश पर यमुंडा जलाकार में परिवर्तित हो गया, जलकार में परिवर्तित हो गया। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि पायरो में एक जगह पर ज़रूर मिल जाएगा। चल यमुंडा जल्दी कर, रास्ते की पुलिस चौकी से पुलिस को भी साथ लेना है। और वह जगह भी वही रेस्तरा जहाँ कैंडल लाइट डिनर के लिए पायरो अक्सर आता था।
और वह जगह थी वही रेस्तरा। तुम्हारा खेल खत्म हो गया पायरो, भागने की कोशिश बेकार है। भागूँगा कैसे, मेरी तो कार भी खराब है। मगर मुझे जेल की दीवारें ज़्यादा समय तक नहीं रोक पाएँगी। मैं जल्दी फिर भाग आऊँगा। मगर इस बार आग आग लगाकर मत भागना, वरना हम आग बुझाने फिर आ जाएँगे। समाप्त दोस्तों, अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करना।